योगी पहले उधारन पेश करते हैं फिर लेते हैं आक्शन पहले की अपने घर के सफाई अब बारी अखिलेश की योगी जो भी करते हैं डंके की चोट पर करते हैं यूपी के मुखिया योगी आधितनात वैसे तो अपने उपर सवाल उठाने की कोई गुंजाईश नहीं छोड़ते हैं लेकिन विपक्ष का काम क्यूंकि सवाल उठाना ही है तो बिना आधार के भी विपक्ष मौका ढूंढ ही लेता है अब इस बार देखते हैं कि विपक्ष के इस तरह से योगी को अपने निशाने पर लेता है क्यूंकि अब योगी करने जा रहे हैं अखिलेश के घर की सफाई जी हाँ अब सैफवई में बुल्डोजर चलने वाला है अब सैफवई के माफियाओं का घमन तूटने वाला है अब सैफवई में अवैध अतिक्रमण पर बुल्डोजर चलाने की कारवाई की जा रही है सपा अध्यक्ष खिलेश यादव के गाउं सैफई में योगी का बुल्डोजर चलेगा तो तकलीफ तो होगी ही अखिलेश को भी और उनके घरवालों को भी कहा तो ये भी चा रहा है कि इसकी जद में सपा महसचिव राम गोपाली आदव और तेज प्रताप यादव भी आएंगे दरसल सैफई में PWD विभाग ने दुमीला बॉर्डर से इटावा शहर के ITI तक सडक के दोनों तरफ आने वाले अतिक्रमण को मार्क कर दिया है टीम ने सैफई से हवरा तक लाल निशान से मार्किंग कर ली है PWD प्रांती एखन की तीन टीमें इस काम में लगी थी लेकिन अब जब राजनीतिक दबाव बढ़ा है तो और लोगों का आक्रोश भी दिनों दिन बढ़ता चला जा रहा है तो सर्वे का काम फिलहाल तो बंद कर दिया गया है लेकिन सूत्र ये कह रहे हैं कि सुमवार से फिर एक बार प्रक्रिया शुरू की जाएगी विभागी अधिकारे मामले में कुछ भी बोलने से बच्चते दिखाई दे रहे हैं लेकिन माना ये जा रहा है कि एक हफते में प्रशासन ने किसी भी तरह से अतिक्रमड को गिराने के आदेश दे दिये हैं मतलब वक्त सिर्फ एक ही हफते का है जब सैफ़ई में अतिक्रमड गिराने का काम पी ड़ूडी विभाग को पूरा कर लेना है पिलाल विभाग ने 58 आवासीय संपत्यों के अलावा 106 संपत्यों को मार्क किया है जो अतिक्रमड की जब में है इन संपत्यों पर 2-5 मीटर तक के निशान लगाए गए हैं दिल्चस्प बात यह है कि अतिक्रमड की रेंज में समाजवादी पार्टी के राश्ट्रिय महासचिफ प्रफेसर राम गोपाल यादव के आवास के एक दीवार भी आ रही है और साथ ही पूर्व मेनपुरी सांसत तेजप्रताप यादव का भी एक फ्लोट आ रहा है इसके अलावा उनके कुछ और करीबियों के बाजार और तुकाने भी चिन्हित कर ली गई है एक डिग्री कॉलेज, जिला पंचायत का इंटर कॉलेज, सैफ़ाई थाने की दिवार और कुछ एक सरकारी भवन भी अतिक्रमण की रेंज में है जिनको गिराया जाना है निश्चित तर पर इससे समाजवादी पार्टी से जुड़ी नेताओं की मुश्किलें बढ़ती दिख रही है योगी ने कहा है तो कारवाई होगी और कारवाई होगी तो फिर हंगामा भी होगा ऐसे में लोक निर्माण विभाग की अधिकारी ने बताया फिलहाल जमीन को मार्क किया जा रहा है इस मार्किंग में जो भी अतिक्रमण आ रहा है उस पर निशान लगाए जा रही है हम चाहते हैं कि जनता का कम से कम नुकसान हो इसलिए विभाग अन्य विभागों से राय लेकर क्रॉस एक्जामिन कराएगा PWD अधिकारी ने कहा कि शासन से साफ निर्देश है कि जो भी अतिक्रमण है उसे तुरंद खत्म किया जाए ऐसे में सर्वे रिपोर्ट को राजस विभाग के पास भेजा जाएगा जिसके बाद बुल्डोजर चला कर अवैद अतिक्रमण को गिराया जाएगा योगी कि इस कारवाई से अखिलेश चाहे तो नाराज हो सकते हैं लेकिन नाराज होने की कोई बात नहीं है पूरे यूपी में अवैद अतिक्रमण हटाने की कारवाई की जा रही है माफियाओं की संपत्य को लगातार सीज करने की कारवाई हो रही है अभी योगी ने हाल ही में अपनी गृह जनपद में पनप रहे माफियाओं के मनसूबों को ध्वस्त किया है गोरकपूर सदर और सहजनवा क्षेत्र में माफिया सुधीर सिंग के दो मकान और जमीन को जब्द किया सुधीर सिंग की फॉर्चुनर गाड़ी और फैक्टरी को भी प्रशासन ने अपने कबजे में ले लिया इसके अलावा अपने दूसरे कारकाल में योगी पिछले दो महीनों में सिर्फ गोरकपूर से 12 करोड की संपत्ती को जब्त कर चुके हैं योगी ने तैक कर लिया है कि ना तो माफियाओं के अवैद धंदों से कमाई संपत्त्य प्रदेश में बचेगी और ना ही कोई अवैद अतिक्रमण योगी ने कसम खा लिया और अधिकारियों को भी माफियाओं की कमर तोड़ देने के सक्त आदेश दे दिये हैं हर नगर निकाए वहां का जिस उप जलादीकारी के धीन आ रहा है वह उप जलादीकारी वहां के डिप्टी एस्टी जलादीकारी और पुलिस अधिक सक इस बात को सुनिशित करेंगे कि इसको हम लोग किसी भी इस्थिति में वहाँ पे नहीं चलने देंगे और उसको वहाँ से हटाएं और साथ सफाई की विवस्ता सुनिशित करें योगी के इरादे जग जाहिर हैं योगी कोई भी काम छिपकर नहीं बल्कि दंकी की चोट पर करते हैं और उनको फर्क भी नहीं पड़ता कि इसके लिए कौन उनके बारे में क्या सोचेगा योगी ने ठान लिया है कि प्रदेश की जनता ने फिर एक बार उन पर भरोसा जता कर उनके हाथों में प्रदेश की कमांद सौंपी है तो योगी भी इस समान के बदले में यूपी को उचायों पर पहुँचा कर ही दम लेंगे जिसके लिए सबसे पहले तो योगी प्रदेश को साफ करने की कारवाई में जुटे हुए है अब इस कारवाई में अगर सपा महसचिव रामगोपाल यादव और तेजब्रताप यादव भी आ रही है तो योगी उनको बचाने के लिए कुछ नहीं कर सकते अब अवैद अतिक्रमण पर बुल्डोजर चलेगा तो मतलब चलेगा अब इस कारवाई को रोका नहीं जा सकता PWD विभाग को एक हफते के अंदर-अंदर ये काम खत्म कर लेने की जिम्मेदारी सौपी गई है रैसे अब जब अखिलेश के अपने ही घर में योगी बुल्डोजर लेकर पहुँच गए हैं तो इस पर अखिलेश की जबरदस प्रतिक्रिया देखने को मिलने वाली है अब इस शुक्रवार को ही बुल्डोजर चलाए गए अवैद मकानों का वीडियो साज़ा करते हुए अखिलेश ने लिखा था यह है दो हजार बाइस तक सब को घर देने का जूटा वादा करने वाली भाजपा का सच आसों का मोल समझने के लिए एक समवेदनशील हिर्दय चाहिए होता है जो भाजपा सरकार में नहीं है संस्कृती का जूटा स्वांग रचने वाले जानले कि हमारी संस्कृती में तो चिडियों के घोसले भी नहीं तोड़े जाते हैं इसके बाद जब अखिलेश के अपने गव में योगी का बुल्डोजर चलेगा अवैध अथिक्रमड को बुल्डोजर के जरिये हटाया जाएगा जिसमें राम गुपाल यादव की भी एक दीवार और तेज प्रताप यादव का भी एक प्लॉट आ रहा है तो इस पर अखिलेश का बॉखलाना लाजमी ही होगा खिर देखते हैं जब बुल्डोजर चलेगा तब क्या होगा फिलाल आप हमें बताएं कि आप योगी के आक्शन से कितने संतुष्ट है और अखिलेश की समय समय पर योगी सरकार की अवैध अतिक्रमड पर की जा रही प्रतिक्रिया पर आप क्या कहना चाहेंगे इस पर आपके विचार हमें कमेंट कर जरूर बताएं हर नगर निकाए वहां का जिस उप जलादीकारी के धीन आ रहा है वह उप जलादीकारी वहां के डिप्टी एसपी जलादीकारी और पुलीस अदिक्सक इस बात को सुनिस्षित करेंगे कि इसको हम लोग किसी भी स्पिति में वहां पे नहीं चलने देंगे और उसको वहां से हटाएं और साप सफाई की विवस्ता सुनिस्षित करें ITMS सत्रा के सत्रा नगर निकाएं जो नगर निकाएं हमारे हैं इसमें ITMS दौस में स्मार्ट सिटी मिसन के अंदर गयता है तो बन चुका है या बन रहा है से साथ में राज्य सासन की और से नगर विकास की और से ITMS बनना है ITMS को सेप सिटी के साथ जोड़ना ग्रे भिवा के साथ जोड़ना और सभी नगर 17 के 17 नगर निगमाओं के साथ साथ नवेडा, ग्रेटर नवेडा में भी हम इसको सुनिस्षित करवा लें कि इसको हम सेब सीटी के साथ जोड़ेंगे और सेब सीटी मिसन के अंदर कर अगे वढ़ाएंगे हम जो सीटी के अंदर होल्डिंग लगाते हैं बेतर्तीब होल्डिंग बंद करवाईए देखे इसमार्ड सीटी मिसन की एक सर्त है ये कि बेतर्तीब होल्डिंग घटनी चाहिए